Hey everyone, welcome to Judiciary Plus. So आज मैं डील करने वाली हूँ एक बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक पे। जी हाँ, सेंसिटिव टॉपिक, बट आपको इस टॉपिक का नाम पता चल गया होगा, स्क्रीन पे भी शो हो रहा है और आपके वीडियो टाइटल में भी नाम है, तो समझ गए होंगे आप कि हम Jharkhand Judiciary Judicial Services के बारे में बात करने वाले हैं। बट ये सेंसिटिव टॉपिक क्यों है? तो ये सेंसिटिव टॉपिक इसलिए है क्योंकि दो हज़ार अट्ठारह, टू थाउजेंड एटीन में लास्ट वैकेंसी आई थी। आज चल रहा है हमारा अक्टूबर तो ख़त्म ही हो रखा है, नवंबर आने वाला है जस्ट दो दिन में। तो आप समझिए 2022 भी ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाला है, यहाँ चार साल निकल चुके हैं 18 से लेके 22 तक के, और अब तक इसकी कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं है हमारे पास कि कब आने वाला है। तो इसलिए ये टॉपिक इतना सेंसिटिव बन गया है क्योंकि बच्चों की जो कैंडिडेट्स तैयारी कर रहे हैं लगातार, उनकी इमोशंस जुड़ चुके हैं इससे, और कमीशन जो है कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं दे रही है। एक नोटिफिकेशन आया था हमारे पास जो आपके सामने अभी ओपन है। ये नोटिफिकेशन आप डेट देख सकते हैं सामने, यहाँ पे डेट भी मेंशन है आपकी, देखिए कब आया है, अप्रैल में आया है 2022 के। और इस टाइम इन्होंने वैकेंसी बताई थी कि टोटल वैकेंसी जो है हमारे पास कितनी, एग्जिस्टिंग वैकेंसी इन्होंने बताया था 57 है, फ्यूचर वैकेंसी इन्होंने नील बताया था तब के लिए, और future vacancy that may arise within one year due to promotion, death और अदरवाइज से 10% जो इनका एंटिसिपेटेड वैकेंसी था वो था 29, ठीक है, 10% of total 290 sanction post of civil जज, और 86 यहाँ पे जो है टोटल वैकेंसी इन्होंने बताई थी जो कि अप्रैल में बताया था। इसके बाद कमीशन ने कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दिया, ना ही नोटिफिकेशन आया है हमारे एग्जामिनेशन का, ना ही कोई अपडेट आई है कि इस वैकेंसी का हुआ क्या। हमने एक और नोटिफिकेशन देखा था कुछ दिनों पहले, उस नोटिफिकेशन में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बताया था कि टोटल स्टेट वाइज जो सबऑर्डिनेट जुडिशरी है उसमें कितनी कितनी वैकेंसी है स्टेट वाइज, कितनी हमको फिल करनी है, और टोटल वो सर्वे के बाद जो रिजल्ट आया था उसमें ये आया था कि ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट जो सीट्स हैं आज भी, वो ट्वेंटी परसेंट सीट्स जो है वो वैकेंट है अभी भी, यानी कि जो 80% फिल्ड सीट है ये लोग ही ये 20% का भी काम कर रहे हैं क्योंकि ये अभी तक वैकेंट रखी हुई है पूरे स्टेट वाइज। और जो वर्स्ट परफॉर्मिंग स्टेट है उसमें झारखंड का नाम आता है वर्स्ट परफॉर्मिंग स्टेट में, क्योंकि झारखंड गवर्नमेंट जो है हमारी वैकेंसी निकालने में कंसर्न नहीं है। प्रिपरेशन करने वाले कैंडिडेट्स परेशान हैं। नोटिफिकेशन ये जो आया है अप्रैल में, इसके बाद कोई अपडेट नहीं है इसके ऊपर। कैंडिडेट्स परेशान हैं, कैंडिडेट इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो इधर उधर से जो उड़ती खबर आती है वो ही उनको मिलती है, और वो भी इतनी मतलब इतनी वर्स्ट सिचुएशन है ना झारखंड की कि लोग झारखंड स्टेट को तो स्टेट भी कंसिडर नहीं करते हैं। बहुत सारे जो टीचर्स हैं, बहुत सारे जो इंस्टीट्यूट है, अच्छे अच्छे जो एडटेक कंपनीज़ हैं, वो लोग भी इनका झारखंड के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं देना चाहती है। इनको पता ही नहीं है ये क्या इन्फॉर्मेशन देंगी, क्योंकि किसी को पता ही नहीं है। झारखंड को मेन जो स्टेट है जैसे कि एमपी हो गया, हरियाणा हो गया, राजस्थान हो गया, बिहार भी भी फ्रिक्वेंट वैकेंसी आती तो इन सबको कंसिडर किया जाता है क्योंकि फ्रिक्वेंट वैकेंसी आती है तो उनको भी वो सारे कैंडिडेट ही सीरियस मिलते हैं। झारखंड को कोई कंसिडर ही नहीं कर रहा है क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट ही सीरियस नहीं है। हमारे पास ऑलमोस्ट फाइव थाउजेंड से ऊपर वैकेंसी खाली है, लेकिन वैकेंसी लाएंगे नहीं ये लोग, ये ला नहीं रहे हैं। मैं आपको कुछ कटिंग्स दिखाती हूँ न्यूज़पेपर की जो मैंने कलेक्ट की हैं, जिसमें कुछ इन्फॉर्मेशन है मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। वो ये देखिए एक चार्ट है मेरे पास जिसमें लिखा है vacancy of जजेस across subordinate court. Subordinate court के ही रिगार्डिंग आज हम बात कर रहे हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट या अपर कोर्ट के बारे में हम नहीं बात कर रहे हैं। तो सबऑर्डिनेट कोर्ट में जो यहाँ पे वैकेंसी स्टेट वाइज दिखाई गई है, आप देख सकते हैं यहाँ पे भी झारखंड का भी पोजीशन यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मेंशन है झारखंड का भी सबऑर्डिनेट वैकेंसी, सबऑर्डिनेट कोर्ट्स की वैकेंसी। प्लस अप्रैल में जो मैंने आपको नोटिफिकेशन दिखाया, अप्रैल के नोटिफिकेशन के हिसाब से 80 प्लस वैकेंसी, 80 प्लस वैकेंसी है जो कि झारखंड गवर्नमेंट के पास अभी प्रेजेंटली है, जो उनको निकालनी चाहिए अप्रैल के अकॉर्डिंग, अप्रैल के डेटा के अकॉर्डिंग। आज जो है हमारा, हम नवंबर मान के चलते हैं क्योंकि अक्टूबर वैसे भी ख़त्म ही होने वाला है, तो इतनी वैकेंसी है। प्लस और भी कुछ मैं आपको दिखाना चाहती हूँ इसमें। अभी आ, अभी मैंने आपके साथ शेयर किया कि नंबर ऑफ जजेस जो है ट्वेंटी परसेंट से जो कैपेसिटी से कम फिल्ड है, और उसका रिजल्ट क्या हो रहा है, pendency of cases rising across court, over four and half crore cases pending at present. Four and half crore cases, आप समझ रहे हैं कितने केसेस पेंडिंग है, four and half crore cases pending है।
इसीलिए जुडिशरी का नाम इतना बदनाम होता है क्योंकि इतने इतने वक्त से केसेस पेंडिंग होती है, तो लोग अगर छोटे मोटे केस रहते हैं तो सोचते हैं कि जाने दो, हमें कोर्ट कचहरी के चक्कर में नहीं पड़ना। And the reason is this, you can see the reason. आप यहाँ चार्ट से भी देख सकते हैं cases pending in subordinate court in crores, यहाँ पे करोर्स में है, ये ध्यान दीजिएगा। और देखिए चार्ट, आप देखिए कैसे राइस पर है चार्ट, देख रहे हैं आप कैसे राइस पे है। तो 3.7 करोड़ हो गए हैं 2020 के चार्ट के अकॉर्डिंग। आज 2022 चल रहा है, यानी कि ये दो साल पहले का ही है डेटा अभी तक है। 2022 में ये और ऊपर गए होंगे क्योंकि आप चार्ट देखिए कैसे बढ़ रहा है, ठीक है। और ये बगल वाला सुप्रीम कोर्ट है और इधर वाला सबॉर्डिनेट कोर्ट का है। तो सुप्रीम कोर्ट का हम बात नहीं कर रहे हैं, सबॉर्डिनेट कोर्ट और हम हम खास करके झारखंड की बात कर रहे हैं। तो ऑब्वियसली बढ़ेगा ना, आप वैकेंसी निकाल ही नहीं रहे हो कि करोड़ में केसेस, वो भी crore, four and half crore cases, my god. ये देखिए एक न्यूज़पेपर कटिंग है जिसमें बताया गया था as on February 2020 in subordinate court 21% post out of the sanction strength of जजेस वर वैकेंट। यहाँ पे देखिए आप, मैंने जो 20% बोला यहाँ पे लिखा है 21% ऑफ द सैंक्शन स्ट्रेंथ जो है वो अभी भी वैकेंट है। मैंने आपको क्या बताया था, 5000 प्लस वैकेंसीज हैं जिस, जिसको फिल नहीं की गई है, ठीक है। तो 5000 यहाँ पे देखिए आप, 5146 आउट ऑफ 24,018 इसमें से वैकेंट है, यानी कि 5000 प्लस जो है वैकेंट सीट्स हैं। Among state having a sanction strength of at least 100 जजेस, जहाँ पे सैंक्शन स्ट्रेंथ क्या है, एटलीस्ट 100 जजेस का। Subordinate courts in Bihar had highest proportion of vacancy. यहाँ पे बिहार के बारे में बताया गया है हाईएस्ट प्रपोर्शन ऑफ वैकेंसी है, लेकिन बिहार अभी लास्ट वाला जो वैकेंसी था उसने काफ़ी डिले किया, लेकिन फाइनली अब जो है रिजल्ट आ चुका है और प्रोबेबिलिटी ये है कि बिहार की नेक्स्ट वैकेंसी भी जल्द ही आएगी, क्योंकि काफ़ी दिन पहले ही बता दिया गया था कि 279 अप्रॉक्स सीट्स खाली हैं, तो उसकी वैकेंसी जल्दी आने वाली है। तो बिहार गवर्नमेंट जो है इस पे फोकस कर रही है कि उनकी सीट्स खाली है तो हम जल्दी से भरे, लेकिन झारखंड गवर्नमेंट ऐसा नहीं कर रही है। और इस वीडियो का पर्पस यही है कि जो भी सीरियस कैंडिडेट्स हैं, आप जो है आप भी अपनी जो है जो भी आपका कंसर्न है वो उठाइए। आप आपने इतना मेहनत किया, आपका ये हक है, आप अपना कंसर्न उठा सकते हैं, बिल्कुल उठाइए। तो देखिए अभी बिहार गवर्नमेंट ने अपना काम किया है और वो कर रहे हैं। देन जो सेकेंड चीज़ है, 40% जो इनकी वैकेंसी है वो जल्द ही ये फिल करेंगे। Followed by Haryana, Haryana second number पे है जो वैकेंट है, ठीक है। तो हरियाणा में भी सीट 38% खाली है जो भी फिल करिए। अभी इसका भी रिजल्ट निकला है हाल ही में, अभी हमने देखा था बिहार निकला था, देन फिर हमारा ये बिहार निकला साथ में एंड गुजरात का निकला, हरियाणा का निकला, ये सारे एग्ज़ाम का रिज़ल्ट फाइनल आ गया है, तो अब नेक्स्ट Vacancy भी आएगी। Then देखिए यहाँ पे थर्ड में है थर्टी टू परसेंट सीट्स के साथ वैकेंट झारखंड हमारा है, जिसका कोई उत्तरदायित्व ले ही नहीं रहा है कि क्या होने वाला है। 2000 सीट्स हम थर्ड नंबर पे आ रहे हैं कि Vacancy सबसे ज़्यादा है, लेकिन सीट्स फिल नहीं हो रही क्योंकि एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं हो रहा है, चार साल हो गए, नोटिफिकेशन तक नहीं आया। ट्वेंटी थ्री में एक्सपेक्टेड अगर नोटिफिकेशन रखते हैं तो भी ये Vacancy फुल होते होते ट्वेंटी फाइव तक जाएगी, ठीक है। तो इतना डिले होता है एग्जामिनेशन के प्रोसेस में, फिर भी नोटिफिकेशन जल्दी नहीं आता है। तो और जो सीरियस कैंडिडेट है वो अपने आप को कैसे मोटिवेटेड रखे, वो सिर्फ बोलना कि अपने आप को मोटिवेटेड रखो, और बहुत सारी चीज़ें होती हैं उसके साथ। बहुत आपने लॉ किया हुआ है पाँच साल का या तीन साल का, उसके पीछे आपके पैसे लगते हैं, अपने आपके माँ बाप के हार्ड अर्न मनी जो है वो लगता है। तो जो कैंडिडेट्स हैं जो प्रिपरेशन कर रहे हैं उनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उनके फैमिली की तरफ, उनके अपनी तरफ। फिर और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो देखनी पड़ती हैं। हर कोई इतना इतना टाइम रुक करके नहीं कर सकता है तैयारी। और इतनी जब आपका पोटेंशियल है, जब अपने काम में फुल फोकस करके काम अपना दे सकते हो, उस वक्त जो है आपका पूरा एज बत्तीस पैंतीस साल आपका बस तैयारी में निकल जाता है। Then जो है आप थक जाते हो, फिर जो है आपकी प्रोडक्टिव एज भी तो निकल जाती है। ये सारी चीज़ें भी तो ध्यान देने वाली चीज़ है कि बस हम पैंतीस साल तक क्या तैयारी करते रहेंगे, क्या हमें एग्ज़ाम देने को ही नहीं मिलेगा, हमें मौका ही नहीं मिलेगा कि हम एग्ज़ाम में बैठे क्योंकि हम झारखंड से बिलोंग करते हैं। तो this is तो बिल्कुल रॉन्ग। तो मुझे लगता है झारखंड गवर्नमेंट को निकालनी चाहिए Vacancy. और आप सबको भी क्या लगता है इसके लिए तो मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, जो भी कैंडिडेट Jharkhand Judicial Services की तैयारी कर रहे हैं। तो अब आपको पता चल गया होगा कि मैंने वीडियो के शुरुआत में आपको ये क्यों बोला था कि ये बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक बन चुका है आज के डेट पे, क्योंकि आपको उसके सारे एक्सप्लेनेशन और सारे मैंने डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको बताया है कि क्यों ऐसा मैंने बोला और क्यों ऐसा मुझे लगता है। अगर आपको भी सेम लगता है तो मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए इसकी रेमेडी क्या हो सकती है, हम अपनी तरफ से क्या एक्शन ले सकते हैं, ये भी मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं आप सबके साथ हूँ इस चीज़ में। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर और अच्छे से पढ़ते रहिए और अगले एग्ज़ाम में आपका नाम ज़रूर होना चाहिए। So bye.